हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे का विशेष स्थान होता है और तुलसी को हर आंगन की शोभा माना जाता है। सर्दियों में तुलसी के पौधे को देखभाल की जरूरत होती है। सर्द हवा और कोहरे की वजह से तुलसी का पौधा मुरझाने लगता है। तुलसी के पौधे का मुरझाना बेहद अशुभ माना जाता है। मान्यता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा मुरझाने लगता है उस घर में दरिद्रता पांव पसारने लगती है। आज हम आपको बताएंगे सर्दियों में तुलसी के पौधे को सुरक्षित रखने के कुछ खास उपाय। तुलसी में ठंडा पानी न डालें। सर्दियों में तुलसी के पौधे में जल देते समय ध्यान रखें कि पानी ज़्यादा ठंडा न हो, पानी को हल्का सा गुनगुना भी कर सकते हैं। हो सके तो पानी में थोड़ा सा कच्चा दूध मिलाकर उस जल से तुलसी को सींचें। ऐसा करने से तुलसी के पौधों में नमी बनी रहेगी और वह हरा भरा भी बना रहेगा। तुलसी पर लगी मंजरी जब सूखने लगे तो उसे हटा देना चाहिए। माना जाता है कि जिन घरों में तुलसी पर सूखी मंजरी लगी रहती है उस घर के लोग मानसिक रोगों से घिरे रहते हैं। साथ ही तुलसी के पौधे को भी सूखी मंजरी से नुकसान होता है। मंजरी हटा देने पर तुलसी का पौधा फिर से विकसित होने लगता है। तुलसी को ठंड से बचाने के लिए रोजाना सुबह शाम तुलसी के पौधे के नीचे एक दीपक जलाकर रखें, जिससे कि तुलसी के पौधे को गर्मी मिलती रहे। दीपक ऐसा जलाएं जो कि देर तक जले। सप्ताह में कम से कम एक बार तुलसी के पौधे की जड़ के आसपास हल्की सी गुनाई कर दें। ऐसा करने से तुलसी के पौधे को बढ़ने के लिए आवश्यक पोषण मिलता रहेगा और वह लंबे समय तक हरा रहेगा। तुलसी के पौधे को शीतलहर से बचाने के लिए एक कॉटन के कपड़े से कवर कर दें। ऐसा करने से तुलसी का पौधा सूखेगा नहीं। दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, खुश रहे, धन्यवाद।